नमस्ते कैसे हैं आप सब मैं मॉनिका अलुवालिया आज आपसे बात करने वाली हूँ फैमिली कॉंसलेशन के बारे में हम सबको अपनी फैमिली बहुत प्रिय होती है और हम सब इस फैमिली के सदसे हैं और सदसे होने के नाते हम सबके अपने दाइरे होते हैं अपने रिस्पॉंसिबिलिटी होती है और साथ-साथ अपना एक जगे होती है पर ऐसा कभी-कभी होता है कि जीवन में ऐसे कुछ पढ़ावाते हैं जिसके कारण कुछ लोग इस फैमिली सिस्टम के ऑर्डर से अलग हो जाते हैं या उनका कुछ डिस्रिगार्ट हो जाता है पर disregard या exclusion होने से या उनको याद ना करने से क्या फैमिली पर इसका असर होता है? हाँ होता है और इसका असर इतना तेज और भारी होता है कि यहां तक कि वो फैमिली मेंबर जब रहते भी नहीं है और आगे की generations जब आती हैं तो वो भी इस impact को महसूस करती है क्या आप जानना चाहेंगे कि किस तरह से जो patterns, जो issues या जो blocks आप महसूस कर रहें जीवन में और आपको लगता है कि वह आपके नहीं हैं तो वह कहां से आ रहें और क्यूं आ रहें और किस गज़े से आ रहें और जब आप इन सब को जान पाएंगे, इन सब को देख पाएंगे, उस wisdom तक पहुँच पाएंगे तो किस तरह से आप इन सब issues और patterns से बहार आ सकते हैं, मुक्त हो सकते हैं और अपना जीवन, अपने अनुसार जी सकते हैं तो आएए मेरे साथ हम एक पढ़ाव चलते हैं इस family constellation की तरफ जो कि आपको अपना जीवन, अपने अनुसार जीने में मदद करेगा और यह जीवन होगा, खुशाल, पीसफुल और स्वतंत्र, धन्यवाद